आज की वीडियो में हम लीनियर इक्वेशन में वेरिएबल की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। ये आपकी लीनियर इक्वेशन लिखी हुई है। सबसे पहले आप इक्वेशन क्या है, सबसे पहले two y plus five by three equal to twenty six by three minus y, ठीक है। इसमें से आप सबसे पहले y के टर्म जो है लेफ्ट हैंड साइड में ले लेंगे एल एच एस में, और जो विदाउट y है उसको आर एच एस में ले लेंगे राइट हैंड साइड में, ठीक है। तो टू वाई को मैंने एक तरफ लिख लिया और y का दूसरा टर्म भी माइनस में था तो इधर आएगा तो प्लस में हो जाएगा। फिर विदाउट y वाले इधर ऐसे ही लिखा था, ये फाइव बाई थ्री प्लस में था तो लेकिन यहाँ माइनस में हो जाएगा, ठीक है। अब टू वाई प्लस वाई क्या क्या होगा, थ्री वाई हो जाएगा इक्वल टू, इसको सॉल्व करोगे तो आप एलसीएम लोगे थ्री का तो नीचे थ्री रहेगा, बाकी ऊपर का सेम सेम ही रहेगा क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर सेम है इसलिए, ठीक है। थ्री वाई, अब इसको आगे सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ट्वेंटी सिक्स में से फाइव गया तो ट्वेंटी वन आया, थ्री थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, और y की वैल्यू कितनी थी, three y equal to seven हो गया, और जो थ्री था y के साथ वो नीचे अब डिवाइड में आ जाएगा सेवन के, ठीक है। Y की वैल्यू आपकी सेवन बाई थ्री निकल के आई है। और अगर आपको आज का वीडियो अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।